नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Amit Anku पर। तो दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ क्वेश्चन पेपर जो है plant operator post code 811। तो आज हम डिस्कस करेंगे इसका gk section. तो जितने भी मैं आपको आंसर बताऊंगा सारे के सारे आंसर प्रोविजनल आंसर की के अकॉर्डिंग होंगे जो hpssc ने प्रोवाइड करवाई थी। तो ये रही इसकी प्रोविजनल आंसर की plant operator post code 811 और ये है सीरीज़ ए। तो ये एग्ज़ाम हुआ था 9 जनवरी 2021 को। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, total administrative division in Himachal Pradesh is. Himachal Pradesh में कुल प्रशासनिक विभाग कितने हैं? तो इसका जो आंसर दिया गया है ऑप्शन सी 3। नेक्स्ट क्वेश्चन है, sex ratio of Himachal Pradesh as per census 2011 is. तो जनगणना 2011 के अनुसार हिमाचल प्रदेश का लिंग अनुपात कितना है? तो ऑप्शन बी 972। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश के किस जिले में चांशल पर्वत चोटी स्थित है? तो चांशल पर्वत चोटी कहाँ पे है? ऑप्शन ए शिमला में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश के किस जिले में रेणुका मेला मनाया जाता है? तो इसका जो आंसर आएगा option D none of these. तो रेणुका मेला मनाया जाता है सिरमौर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्प्रून घाटी स्थित है? तो स्प्रून घाटी स्थित है सोलन में। तो इसका जो आंसर आएगा option D none of these. तो दून और स्प्रून घाटी कहाँ पे है? सोलन जिले में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कृषि विश्वविद्यालय पालमपुर के प्रथम कुलपति कौन थे? तो इसका जो आंसर आएगा option B doctor H R Kalia. Next question है, हिमाचल प्रदेश के किस स्थान पर नरसिंह मंदिर स्थित है? तो इसका जो आंसर आएगा option A Bharmour. Next question है, शिमला में गेयटी थिएटर किस वर्ष में खुला था? तो किस वर्ष ये ओपन हुआ था गेयटी थिएटर शिमला में? 1887 में। तो right option is C. Next question, Himachal Pradesh के साथ पंजाब हिल स्टेट का विलय किस वर्ष में हुआ था? तो इसका जो आंसर आएगा ऑप्शन डी 1966 में। तो कब हुआ था पंजाब हिल स्टेट का विलय हिमाचल प्रदेश के साथ? 1966 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 16 जुलाई उन्नीस सौ उनतालीस में धामी, धामी गोलीकांड के उद्योग करने, उद्योग, उद्योग करने वाले नेता कौन थे? तो किसने करवाई थी? तो लीडर कौन था धामी गोलीकांड के? तो भागमल सोढा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश तकनीकी शिक्षा बोर्ड किस स्थान पर स्थित है? तो ये क्वेश्चन काफ़ी बार पूछा गया है। तो तकनीकी शिक्षा बोर्ड कहाँ पे है? धर्मशाला में। और यहाँ पे पूछा होता कि टेक्निकल यूनिवर्सिटी कहाँ पे है? तो टेक्निकल यूनिवर्सिटी है हमीरपुर में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हिमाचल प्रदेश में रोंगटोंग जल विद्युत परियोजना की क्रियात्मक एजेंसी कौन सी है? तो एग्जीक्यूटिंग एजेंसी कौन सी है इसकी? तो इसका जो आंसर आएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुक्तसर तारीख है रियासत चंबा पुस्तक के लेखक कौन हैं? तो इसका जो आंसर आएगा option B Garib Khan. Next question है, हिमाचल प्रदेश के किस जिले में कियांग माला नृत्य किया जाता है? तो इसका जो आंसर दिया गया है आंसर की में option A Kinnaur. Next question है, हिमाचल प्रदेश के किस स्थान पर नाइन होल गोल्फ कोर्स स्थित है? तो इसका जो आंसर आएगा option B Naldehra. Next question है, अभी हाल ही में भारत के साथ इंडो पैसिफिक स्ट्रेटजी का किस देश ने प्रारंभ किया है? तो इसका जो आंसर आएगा option B Germany. Next question है, किस राज्य के अलावा देश में मेट्रो ट्रेन सेवाएं दी जा रही हैं? तो 137 का आंसर आएगा ऑप्शन ए महाराष्ट्र। तो आपने याद रखना है कि देश में मेट्रो सेवाएं दी जा रही हैं किस राज्य के अलावा देश में मेट्रो सेवा दी जा रही है? महाराष्ट्र। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत ने अभी हाल ही में किस देश के साथ मैरीटाइम सुरक्षा और सहयोग पर आभासी मीटिंग की? तो 138 का जो आंसर है option B Nigeria. Next question है, अर्चना महंता जिनका हाल ही में निधन हुआ है किस व्यवसाय से संबंधित थी? तो आपने याद रखना है अर्चना महंता। तो इसका जो आंसर है ऑप्शन बी सिंगर यानी कि गायक। तो अर्चना महंता क्या थी? एक गायक थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश ने वर्तमान में काला सागर तट पर बड़े पैमाने पर प्राकृतिक गैस रिजर्व की खोज की? तो इसका आंसर दिया गया है ऑप्शन ए टर्की। तो नेक्स्ट क्वेश्चन रीजनिंग के कुछ क्वेश्चंस हैं, तो मैं डायरेक्टली आपको इनके आंसर बता देता हूं। तो पहला क्वेश्चन जो है 141, तो इसका जो आंसर दिया गया है, इसका आंसर दिया गया है ऑप्शन सी बाज, ईगल। 142 है which is different from the rest. तो इसमें जो आपका आंसर दिया गया है, इसमें आपका आंसर दिया गया है 142 में option number D 97। Next question है what will come in place of question mark in the following number series. तो आपने ये नंबर सीरीज जो है कंप्लीट करनी है। तो इसमें आपका जो आंसर आएगा option A 124। Next question है 145, तो इसमें आपका जो आंसर आएगा, इसमें आंसर दिया गया है option D can not be determined.
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 146, मुगल राजवंश के संस्थापक कौन थे? तो मुगल राजवंश के संस्थापक कौन थे? आप सभी को पता है ये। तो इसका आंसर आएगा बाबर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसके राज्यकाल में गांधार कला विद्यालय विकसित हुई? तो इसका आंसर दिया गया है option C Kanishka. Next question है, पानीपत का द्वितीय युद्ध किस वर्ष हुआ था? तो पानीपत का द्वितीय युद्ध कब हुआ था? 1556 एडी में। पहला हुआ था 1526 में, दूसरा हुआ था 1556 में और तीसरा हुआ था 1761 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बारदोली सत्याग्रह के बाद वल्लभ भाई पटेल को किसने सरदार की उपाधि दी थी? तो इसका जो आंसर है ऑप्शन, ऑप्शन सी महात्मा गांधी ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आर्य समाज के संस्थापक थे? तो इसका जो आंसर है option C Swami Dayanand Saraswati. Next question है, वर्तमान में भारत में केंद्र शासित प्रदेशों की कुल संख्या कितनी है? तो इसका जो आंसर है option number B eight. Next question है, राज्यसभा के पदेन सभापति कौन हैं? तो इसका आंसर आता है ऑप्शन बी उपराष्ट्रपति। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान का संरक्षक कौन है? Who is the guardian of the Indian constitution? तो 153 का है ऑप्शन ए सर्वोच्च न्यायालय। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which is not a satellite of Jupiter? तो कौन सा कौन सा बृहस्पति का उपग्रह नहीं है? तो 154 का है option D Deimos. Next question है, विली विली क्या है? तो विली विली क्या है? ये ऑस्ट्रेलिया के निकट उष्णकटिबंधीय चक्रवात। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें हम, भारत की तटरेखा कितनी है? तो इसका जो आंसर है ऑप्शन बी 7500 किलोमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे बड़ा द्वितीयक नदी बेसिन भारत में कौन सी नदी का है? तो इसका जो आंसर है option B, option A Godavari. Next question है, the headquarter of RBI is, तो है कहाँ पे है आरबीआई का मुख्यालय कहाँ पे है? मुंबई में। ऑप्शन डी जो है करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the saliva helps in digestion और, इसका आंसर है option A starch. Next question, which is male sex hormone? तो इसका जो आंसर है option, option C testosterone. Next question है, which part of sunlight make the solar cooker hot? इसका आंसर है option C infrared rays. Next question है, hydrochloric acid is also known as, तो इसका आंसर दिया गया है ऑप्शन डी म्यूरिएटिक एसिड। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है इंग्लिश और हिंदी के, तो मैं डायरेक्टली आपको आंसर बता देता हूँ इनके। तो पहला है 163, तो 163 का एंटोनिम जो है ऑप्शन ए दिया है क्लेम। नेक्स्ट क्वेश्चन 164, तो करेक्टली स्पेल्ड वर्ड इज, तो इसका आंसर आएगा option A suicide. Next question 165, तो इसका जो आंसर दिया गया है 165 का ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है 166, the meaning of the idiom to turn the tables, तो इसका आंसर दिया गया है option D to change the sorry scheme. तो नेक्स्ट क्वेश्चन हिंदी का 167, प्रारंभ का संधि विच्छेद है, तो इसका आंसर दिया गया है ऑप्शन ए प्रयोजमा आरंभ। नेक्स्ट क्वेश्चन 168, शुद्ध शब्द है, तो इसका जो ऑप्शन दिया गया है ऑप्शन डी निश्चय। नेक्स्ट क्वेश्चन है जासूस का पर्यायवाची है, तो इसका जो आंसर दिया गया है ऑप्शन ए चरक। नेक्स्ट क्वेश्चन है 170, ठंडा होना मुहावरे का अर्थ क्या है, तो इसका जो आंसर है 170 का ऑप्शन डी मर जाना। तो फ्रेंड्स ये थे gk section plant operator जिसका पोस्ट कोड है 811। तो इसकी आपको जो पीडीएफ है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी और साथ में पीडीएफ के एंड में मैंने आंसर की भी इसमें ऐड कर दी है, तो आप आंसर की भी यहाँ से देख सकते हैं। पीडीएफ के साथ आपको आंसर की भी साथ में मिल जाएगी पीडीएफ में ही।